नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। पांच अगस्त का वो दिन जिसे हिंदुस्तान ही नहीं दुनिया भर के करोड़ों हिंदुओं को इंतजार था कि श्री राम जन्मभूमि पे जो विशाल मंदिर बनने वाला है उसका शिलान्यास कब होगा। और आज हमारे पास उस दिन के जो प्रोग्राम्स हैं, कौन आने वाले हैं, कौन जाने वाले हैं, क्यों इस तरह की प्लानिंग की गई है, उसकी पूरी डिटेल मैं आपको बताऊंगा। लेकिन एक बात तो कहना पड़ेगा कि प्रधानमंत्री मोदी बड़े ही निर्दयी हैं। इस तरीके से विपक्ष को वो रुसवा करते हैं, जिस तरीके से उनको अचानक से ये मिर्ची लगी है, उसके भी राज क्या है इसे आपको समझना आज जरूरी है। सबसे पहली बात कि प्रधानमंत्री मोदी पांच तारीख को अयोध्या जाएंगे, वो शिलान्यास करेंगे और साथ ही साथ वो तमाम सीनियर बीजेपी लीडर्स जो राम मंदिर के आंदोलन में जिन्होंने कंट्रीब्यूट किया है, वो सारे महारथी उस दिन वहां पे मौजूद होंगे। मतलब ये आडवाणी जी होंगे, मुरली मनोहर जोशी जी होंगे, उमा भारती जी भी होंगी, साध्वी रितंबरा भी होंगी, प्रधानमंत्री मोदी तो होंगे ही, अमित शाह भी होंगे, और भी पूरा जो जिसे कह सकते हैं कि जो हिंदू हृदय सम्राट की श्रेणी में जितने लीडर्स होते हैं वो सारे लोग उस दिन अयोध्या के इस ऐतिहासिक पल के एक गवाह बनेंगे और इसका इंतजार पूरे देश और पूरे दुनिया में हर जगह जहां जहां हिंदू हैं उसका इंतजार कर रहे थे। लेकिन सवाल यह है कि जैसे ही ये प्लान सामने आया कि प्रधानमंत्री मोदी अयोध्या जाएंगे, कई लोगों के पेट में दर्द होने लग गया। फटाफट ये जो विपक्षी पार्टियां हैं उसके लीडर्स आने आ, सामने आ गए, मीडिया को फोन करके बुला बुला करके, ऐसे तो कोरोना में कोई बाहर नहीं निकल रहा है, लेकिन पीड़ा प्रधानमंत्री मोदी ने इतनी गहरी दे दी कि उन्होंने मीडिया को फोन करके बुलाया और ये बयान उन्होंने टीवी कैमरे पे दिया कि प्रधानमंत्री मोदी को नहीं जाना चाहिए, ये प्रधानमंत्री मोदी को किसी धार्मिक काम में नहीं जाना चाहिए, अगर वो वहां पे जाते हैं तो इससे अच्छा मैसेज नहीं जाएगा। किसे किसे आप मैसेज देना चाह रहे हो और क्यों देना चाह रहे हो? और कांग्रेस पार्टी के बहुत सारे लीडर सामने आ गए, कई सारे लोग जो है दबी हुई जुबान से। एक तो मजेदार बात, समाजवादी पार्टी अचानक से यू टर्न इसने ले ली।
वही मुलायम सिंह यादव ने वहां पे कार सेवकों की लाश बिछा दी, नदी में पता नहीं कितने लोग मारे गए, सरकारी ऑर्डर देकर के उन्होंने गोली चलवाई थी पुलिस के जरिए। लेकिन अब ये कह रहे हैं कि अयोध्या के लिए समाजवादी पार्टी की सरकार ने बहुत सारा काम किया है। जमीन की स्थिति बदल रही है, राजनीति बदल रही है, तो कुछ राजनीतिक दल मौसम वैज्ञानिक की तरह पलटी मार रहे हैं, लेकिन कुछ जो आदतन, जिनकी आदत खराब है, जिन्हें जन भावना से कोई सरोकार नहीं है, वो अब प्रधानमंत्री मोदी का विरोध कर रहे हैं। अब ये विरोध की वजह मात्र बस इतनी है कि इनको लग रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी ने जो दावा किया था, जो वादा किया था दो हज़ार चौदह, मैं आपको बता दूं, जिस वक्त प्रधानमंत्री मोदी को प्रधानमंत्री पद के लिए चुना गया था, यही लुटियन गैंग, उस समय ये लोग सारी मीडिया पे इनका कब्जा था, इन लोगों ने आर्टिकल लिखना शुरू कर दिया था कि अगर मोदी में हिम्मत है तो वो डिक्लेयर करें कि वो प्रधानमंत्री बनेंगे तो राम मंदिर बनवा देंगे। इनकी जो मूल धारणा थी कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी बिना मुसलमानों के वोट के हिंदुस्तान में सरकार नहीं बना सकती, बहुमत नहीं ला सकती, और इस थ्योरी के ऊपर और उसी थ्योरी में इनको इतना अटूट विश्वास था कि ये दम्भ भरते थे, चुनौती देते थे कि प्रधानमंत्री मोदी इस चुनाव में डिक्लेयर कर दे बीजेपी कि वो आएंगे तो वो मंदिर बनाएंगे और मंदिर के नाम पे आप वोट लें। मंदिर भी बन रहा है, सरकार भी बन गई, बहुमत भी आ गई, और तो और दो हज़ार उन्नीस में जो संख्या सीटों की थी वो भी बढ़ गई। और यही दिक्कत है कि ये जो विपक्षी पार्टियां हैं, जो लेफ्ट और ये जो कांग्रेस पार्टी है, इनकी राजनीति की जो आधारशिला है, जो वो आइडियोलॉजिकल प्लेन जिसको कहते हैं, वो बिल्कुल पलट गया है। और इनको इस बात का इल्म नहीं है। इनको अभी भी लग रहा है कि प्रधानमंत्री इस देश का वो सिर्फ और सिर्फ माइनॉरिटी अपीजमेंट करने के लिए, जो माइनॉरिटी से जुड़े हुए जो प्रतीक चिन्ह हैं उसकी पूजा याचना और उसके सामने मिन्नतें करने के अलावा कोई हिंदू प्रतीक चिन्हों का काम नहीं कर सकता है। ये ठीक वही मानसिकता है जिस तरीके से जब सोमनाथ का उद्घाटन हो रहा था तो किस तरीके से जवाहरलाल नेहरू ने राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद को वहां जाने से मना कर दिया था। वो कहानी वो बहुत अजीबोगरीब कहानी है। इसके बावजूद राजेंद्र प्रसाद वो सोमनाथ गए थे और इसकी सजा राजेंद्र प्रसाद को जवाहरलाल नेहरू ने ऐसे दी थी कि वो ऐसे राष्ट्रपति रहे जो जिस दिन उनका रिटायरमेंट हुआ, वो राष्ट्रपति पद उनके टर्म पूरा हुआ, अगले ही दिन उन्हें बाकायदा बग्घी पे बिठा करके नई दिल्ली रेलवे स्टेशन छोड़ दिया था कि आपके लिए दिल्ली में कोई स्थान नहीं है। और वही राजेंद्र प्रसाद को पटना जाकर के अपना सारा जीवन सदाकत आश्रम में बिताना पड़ा। तो कहने का मतलब यह है कि ये जो राजनीति है ये विचित्र है, और जिसे मैं कह सकता हूं कि प्रधानमंत्री मोदी ने किस तरीके से इनके ऊपर, इसको कह सकते हैं कि एक तो हराना, ये तो उनके लिए हार है, ये सारे वामपंथी कांग्रेस पार्टी जो सेकुलर जमात है उनके लिए पांच तारीख के जो दिन है वो एक कांटे की तरह उनके दिल को चुभाता रहेगा, क्योंकि ये तो लगातार नाइनटीन नाइंटी वन से ही ये कहते आ रहे थे कि भाई मंदिर नहीं बने देंगे, किसी भी कीमत पे वहां पे मंदिर नहीं बनेगी। ये कांग्रेस पार्टी है, यूपी के चुनाव में कहते हैं कि सरकार आएगी तो हम वहां पे फिर से मस्जिद बनवा देंगे, ये वही लोग हैं। और ये तो मंदिर तो बन रहा है, लेकिन इसके ऊपर ये जो उनके जख्मों के ऊपर जो मिर्च डालने का काम किया है वो ये कि इस जो पांच तारीख को जो शिलान्यास होने वाला है उसमें आर एस एस चीफ मोहन भागवत जी भी शरीक होने वाले हैं, वो भी वहां पे रहेंगे। और इस बात को लेकर के अब इनकी छटपटाहट बढ़ गई है। मैं आपको एक बात और बता दूं कि जो पांच तारीख का जो दिन चुना गया था ये कोई आम दिन नहीं है, ये एक बहुत ही स्ट्रेटजिक तरीके से इस डेट को चुना गया था, क्योंकि ये इंटेलिजेंस रिपोर्ट आ रही थी कि ये जो वामपंथी हैं, ये जो शाहीन बाग के फूके हुए कारतूस हैं, जिनके हाथ में कुछ नहीं है, लेकिन इन लोगों ने एक प्लान बना रखा था कि पांच तारीख के बाद से लगातार पूरे देश में ये लोग अमेरिका की तरह इस हिंदुस्तान के अंदर बवाल मचाएंगे, आंदोलन करेंगे। किसके नाम पे? तो ये अब क्योंकि ये शाहीन बाग फेल हो गया, सी ए एन आर सी वो फेल हो गया, किसी की नागरिकता नहीं गई, मुसलमान को भी अब समझ में आ गया कि भाई ये झूठ मूठ का एक बकवास था, किसी की नागरिकता नहीं जा रही है, एन आर सी भी आने दो, कोई दिक्कत नहीं है, किसी से कुछ इसका कोई वास्ता नहीं है। लेकिन अब इन लोगों ने जो लगातार पाँच छः दिन से ये रोज दिन भर ये जो अपना कांग्रेस पार्टी का नीरो है राहुल गांधी, जो कैमरे के सामने वीडियो बना रहा है, वो उसका प्रिपरेशन है, उसकी तैयारी थी कि किसी तरीके से अब लोगों में ये बताया जाए कि प्रधानमंत्री मोदी चीन के सामने उन्होंने घुटने टेक दिए, इकॉनमी तबाह बर्बाद हो गई, सारे लोग बेरोजगार हो गए, इंडस्ट्री चौपट हो गई, एक्सपोर्ट खत्म हो गया, और तो और जिस सब चीजों के लिए किया गया था कोरोना, और कोरोना के बारे में सरकार, मोदी सरकार पूरी तरीके से फेल हो गई है। और ये असंतोष क्रिएट करके, ये बहुत ही घटिया किस्म की राजनीति होती है। बहुत सारे राजनीतिक दल ये करते हैं कि आप जनता के बीच, खास करके ये वामपंथियों की स्ट्रेटजी होती है कि जनता के असंतोष को आप राजनीतिक रूप दे करके आप देश के अंदर जो है एक तरह से एनार्की फैलाने का काम करते हो। और यही योजना विपक्ष की थी कि पांच तारीख से ये लोग पंद्रह अगस्त तक, ताकि प्रधानमंत्री मोदी शांति से वो झंडा नहीं फहरा सके, किसी वो बिल्कुल ही उसको एक शोक दिवस बनाने में जुटे हुए थे, तो उस प्लान के ऊपर भी इन्होंने पंचर कर दिया। और इसीलिए जब ये खबर आई कि प्रधानमंत्री मोदी, दो दिन पहले जब ये खबर आ रही थी कि भाई पांच तारीख को होगा, तीन तारीख को होगा, और जब ये खबर आई कि पांच तारीख को ही हो रहा है और प्रधानमंत्री उसमें शरीक होने वाले हैं, इनकी छटपटाहट जो है, इनकी तिलमिलाहट जो है वो बढ़ गई है। लेकिन समय बदल रहा है, देश बदल रहा है, लोगों का सोच जो है वो बिल्कुल ही बदल चुका है और राजनीति ने भी अपना चाल, चरित्र और चेहरा बिल्कुल अलग बना लिया है। इन पॉलिटिकल पार्टीज को जो अभी तक नाइनटीन सेवेंटी में फंसे हुए हैं, इनको कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, इसलिए ये जन भावना से दूर चले जा रहे हैं, इनका समर्थन सिकुड़ता जा रहा है। पांच तारीख को वहां क्या होगा उस पर हमारी नज़र बनी रहेगी। आप देखते रहिए Capital Tv. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।